हेलो फैंड्स, वेलकम टो पर चैनल हम बात करने वाले KPI ग्रीन एनरजी के आरे में हमारी ही मेंबर ने रिक्वेस्ट किया है तो अगर आपको भी ऐसे किसी भी स्टॉक पर अनलिसिस चाहिए स्टॉक का नाम आप कमेंट कर सकते हैं अभी एक लिएगर हम इसका चार्ट देख है तो सबसे पहले हम आते हैं इसके बेसिक सपोर्ट पर तो अभी एक आपको ब्रेकडाउन देखने क्लिया मिला है यह तो यह इस टाइप से लगेगा रेंज यहां पर तो रेंज को फिक्स कर लेंगे यहां पर अगर आप देखोगे तो यह ब्रेकडाउन दिया है ठीक है निकाल देते हैं हम सिंपल यह एक ब्रेकडाउन दिया है और एक रेंज आप अगर आप मार करना चाहिए इसके टॉप लेवल को आप ऐसे मार कर लो सिंपल तो यह ज्यादा एजी रहेगा यह तो इस रेंज में श्टॉक अभी टेट कर रहा था इसका मेजर लेवल अगर हम अगर आप सपोर्ट की बात करते हैं तो इसके बाद अगर आप सपोर्ट देखते हैं तो गरीव सेविन फिटीन के लेवल पर आता है जहां से टेंड लाइन श्टार्ट हुआ है यह वाला और सेम टाइम में यहाँ पर आपको एक्टिविटी भी देखने के लिए मिल रहा ह देखें यहां से सपोर्ट लिया है तो कोई कंफरेंशन नहीं कि ब्रेकडाउन होगा या नहीं होगा अगर ब्रेकडाउन नहीं होता है तो यह बहुत अच्छा बाइंग चार्ट बना रहा है अभी के लिए तो यहां पर एक बुलिस साइड पर हम एक ट्रेड बना सकते हैं जैसे यहां पर इसने एक range बनाए हुआ था इसका यहां पर इसने break down दिया लेकिन break down के बाद immediately reversal दे दिया एक बात याद रखेगा यहां पर क्या हो सकता है यह इस level तक जाए और फिर यहां से हो सकता है घूम कर नीचे आ जाए ठीक है तो जब यह उपर जाएगा आप अपने stop loss को trail कर सकते हैं और then continue कर सकते हैं तो इनके सगर reverse आता है तो आपका losses बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए same time में position को manage करेंगे तो आपका losses बिलकुल भी नहीं होगा और आप profit में भी निकल सकते हैं अगर stop loss होता है ठीक है तो यहां से अगर यहां तक जाएगा तो करीब कर से आदा का target already complete कर देगा आप इसमें हम condition समझते हैं या तो यह breakdown दिखा कर breakdown failure दिखा कर basically और मतलब breakdown दिखा कर वहां से फिर reverse कर जाए और यहां से अगर यह reversal देता है जिसके top तक जाएगा तो 1120 का level minimum देखने के लिए मिलने वाला है तो target बहुत बड़े हो सकते है second point यह है कि stock इस level से पहले पहले ही आपको एक reversal दे दे मतलब यहां पर stock push time wait करे और यहां से फिर से आपको breakdown देखने के लिए मिल जाए तो confirmation से पहले बाय नहीं करना है ठीक है यह इसका range है confirmation का इस range में अगर confirmation मिलता है तभी बाय करना है otherwise avoid करके चलना है अगर breakdown मिलता है तो मैंने आपको levels downside पर दे दिये हैं ठीक है यह range है हमारा buying range तो यहां पर आप buying adjust कर सकते हो दिन आप अपने stop loss को उसके according आप adjust कर सकते हैं यह अगर breakdown मिला 860 का level तो directly आप 720 के level तक जाने वाले हैं तो इस बात को बहुत अच्छे से आद रखेगा कि current level पर buying नहीं करना है wait करना है confirmation आने का confirmation आता आपका stop loss अभी के time में होना चाहिए 4-5% का और अगर आपने high के levels पर buy किया था तो आपका short term का stop loss अलड़ी जा चुका है तो अपनी trade को force करने का या वहां पर उसको continue trail करने का loss में कोई benefit नहीं है और कोई फायदा नहीं है ठीक है तो यह चीज़े याद रखेगा यहां पर इक बार यह buying आ चुका है second time भी trial किया था तो यहां पर already अगर आप देखोगे तो एक breakout failure यहां से देखने के मिला है यह second time भी breakout दिया और breakout failure देखने के मिला है तो ऐसा बहुत कम होता है कि दो या तीन बार breakout या breakdown failure के बाद भी stock same direction में चला जाए तो इसलिए मैंने कहा कि यहां पर breakdown भी देखने के मिल सकता है तो हो सकता है पहले यहां top तक जाए फिर यहां से reverse करें तो आपका बड़ा selling देखने के मिल जाए तो एक बात याद रखेगा stock कहीं भी जाता हो लेकिन यह वाला level बहुत important होने वाला है यह level अगर breakdown होना start हो गया एक बार तो आने वाल टाइम कोई भी buying selling recommendation नहीं तो अगर आप कुछ भी real money के साथ प्लान करते हैं अपनी जरूर करें वीडियो पसंद आता है वीडियो को like करना चैनल को subscribe करना मत भूलेगा thank you so much